इंडिया गठबंदन की बैठक में मीटिंग में नितीश कुमार ने सयोजक के पद से इंकार कर दिया सयोजक बनना नहीं चाहते इंडिया गठबंदन का नितीश कुमार गटबंदन की वर्चुली बैठक में नितिश कुमार ने फिर वही बात दोराई और कहा कि मेरी किसी पद में कोई दिल्चस्पी नहीं है हम चाहते हैं कि गटबंदन आगे बढ़े जरूरी है एक जुटता बनी रहे और नितिश कुमार की तरफ से ये भी कहा गया कि कॉंग्रेस से ही किसी को सेयोजग बनाना चाहिए तो जेडियू के नेता जेडियू के अध्यक्ष नितिश कुमार वो शक्स हैं जिन्होंने एक तरीके से सभी पार्टियों से बात की थी और इस गठबंदन में अपनी मुख्य भूमी का निभाई थी गठबंदन को बनाने में और आज वर्च्वाली बैठा कुई थी इंडिया गठबंदन के नेताओं के और उस दौरान सेयोजग को लेकर चर्चा हुई तो नितिश कुमार ने अपनी तरफ से कदम कीछे कीछी ने और कहा कि मेरी दिल्चस्पी नहीं है सयोजग बनने हम चाहते हैं कि गठबंदन आगे बड़े एक जुटता बनी रहे कॉंग्रेस से किसी को सयोजग बनाया जाए उन्होंने अपनी राई भी रखे